फर्स्ट में और बहुत ही खास मुद्दे को लेकर आप सभी का दोस्त आशुतोष आप सभी के सामने हाजिर हो चुका है। मध्य प्रदेश की सियासत लगातार करवट बदल रही है और अक्सर सरकार की उम्र को लेकर अटकलों का बाजार गर्म रहता है और कई बार ये अटकलें जो लगती हैं वो खुद congress पार्टी जो कि सत्तारूढ़ दल है उसी के भीतर से लगती रही है। ताजा मामला congress के दिग्गज नेता और पूर्व महासचिव ज्योतिरादित्य scindia से जुड़ा हुआ है। ज्योतिरादित्य scindia के ट्विटर हैंडल का स्टेटस बदला और इस बदलाव से सियासत ने भी करवट बदल ली। लगातार अटकलें लगाई जा रही हैं कि scindia जो है अपनी उपेक्षा से नाराज हैं, लिहाजा उनके समर्थक मंत्रियों के भी ट्वीट जो है सोशल मीडिया पर वायरल होने लगे कि उन्होंने भी अपना स्टेटस बदल दिया है और कहीं ना कहीं इसको लेकर bjp ने भी हमला बोल दिया कि congress के तमाम नेता अपनी उपेक्षा करवा रहे हैं, उस पर काफी नाराज है, काफी गुस्से में है। और यही वजह है कि एक बार फिर कमलनाथ सरकार की उम्र कितनी होगी, क्या वो लंबे समय तक टिक पाएगी, क्या उसको अपने बोझ से गिर जाएगी, इसको लेकर भी अब कयास लगाया जाना शुरू हो चुका है। और इन तमाम पहलुओं पर चर्चा करना बेहद जरूरी है क्योंकि मध्य प्रदेश की सियासत अब किस करवट बदलेगी, इस तमाम सवालों के साथ बेहद ही खास पैनल इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। मैं सबसे पहले आप सभी का तारुफ कराना चाहूंगा congress पार्टी से वरिष्ठ प्रवक्ता संतोष गौतम जी का। संतोष जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार और राजनीतिक विश्लेषक प्रवेश गौतम जी भी मौजूद हैं। प्रवेश जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और वरिष्ठ राजनीतिक विश्लेषक प्रवाल सक्सेना जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। प्रवाल जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। congress पार्टी से ही मैं शुरुआत करूंगा। संतोष जी, क्या वजह है कि वाकई में scindia जी की नाराजगी अब खुलकर अब सामने आना फिर से शुरू हो गई है?
देखिए, ये पहला मौका नहीं है जब scindia जी की नाराजगी को बढ़ चढ़कर बताया जाता रहा है।
नाराजगी है मतलब बढ़ चढ़कर नहीं बता रहे हैं, मतलब नाराजगी है ना, बढ़ चढ़कर नहीं बताते, चलिए सामान्य बता देते हैं।
जब मैं बता रहा हूं आपको, जब से congress, बिल्कुल नाराजगी नहीं है, जब से congress, मैं ये कह रहा हूं कि पहला मौका नहीं है जब इस तरीके की बातें हो रही हैं।
हाँ,
जब से congress की सरकार मध्य प्रदेश में बनी है, तमाम बार भारतीय जनता पार्टी के लोग इस तरीके की बातों को प्रचारित ऐसे करते हैं कि scindia जी नाराज हैं। क्या scindia जी ने कभी कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया कि वो सरकार गिराने जा रहे हैं, सरकार से समर्थन वापस लेने जा रहे हैं? मैं कहता हूं कि अभी जो ताजा विवाद शुरू कर दिया है भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने, जो प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं उनके ट्विटर अकाउंट को लेकर, तो उनके ट्विटर अकाउंट में पहले भी congress शब्द का उल्लेख नहीं था। आप उठाकर देख लीजिए पुराना उनका ट्विटर अकाउंट, उसमें भी कहीं congress के शब्द का उल्लेख नहीं था।
है सर, हम अपने स्क्रीन पर उसको दिखा रहे हैं सर, वो स्क्रीन पर दिखा रहे हैं।
चूंकि नहीं, congress शब्द का उल्लेख नहीं था। नहीं, आप दिखाइए congress शब्द का उल्लेख यदि होगा उसमें तो मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूं कि वो चीज गलत है, congress शब्द का उल्लेख नहीं था उसमें।
अच्छा,
और दूसरा मैं ये कह दूं कि scindia जी फिलहाल सांसद नहीं है। अगर उन्होंने ट्विटर अकाउंट में कोई अपने बदलाव किया या कुछ स्टेटस बदला है तो हम दिन भर स्टेटस बदलने के तमाम खबरें देखते रहते हैं, तमाम सेलिब्रिटीज अपने स्टेटस में बार बार चेंज करते रहते हैं, तो इतना बड़ा मुद्दा नहीं जितने की भारतीय जनता पार्टी प्रचारित कर रही है। दरअसल लोकतंत्र की हत्या के प्रयासों में जिस तरीके से मणिपुर, गोवा में सब जगह लगी रही, तो जब वो महाराष्ट्र में सफल नहीं हो पा रही, येन केन प्रकार कैसे भी कर रही है, तो महाराष्ट्र में एक हमारा बड़ा चेहरा था ज्योतिरादित्य scindia, उनके ऊपर तमाम तरीके से जनता को भ्रमित करने के प्रयासों के तहत ये सब काम कर रही है।
सर ये राजेंद्र सिंह ठाकुर हैं जो कि होशंगाबाद में माधव ज्योति अलंकरण समारोह का आयोजन करते हैं, जो ट्विटर मतलब जो जिनका वायरल हो रहा है, मैं वायरल पे जा रहा हूं, इसकी तथ्यों की पुष्टि आप कीजिएगा, मेरा तो सवाल मैं कर रहा हूं। इसमें लिखा है उनके स्टेटस में, सिर्फ श्रीमंत सिंधिया समर्थक, अध्यक्ष माधव ज्योति अलंकरण समिति, ये इनकी तरफ से भी लिखा गया है, ये congress पार्टी के थे। और अब जो पुराना जो था जिसमें ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का जो इस समय हमारे दर्शक स्क्रीन पर भी देख रहे होंगे हमारी फिफ्थ विंडो में, former member of parliament Guna 2002-2019, former minister for power, MOS commerce and industry, MOS communication, IT and post. ये सिंधिया जी का जो है ट्विटर जो अकाउंट है इस समय मोबाइल पे हम देख रहे हैं। और अब जो बदले गया है उसमें लिखा हुआ है पब्लिक सर्वेंट क्रिकेट एंथुसियासिस्ट, और उन्होंने खुद ने भी लिखा है कि सिर्फ ये जो मैंने अपना स्टेटस बदला उस पर इतना हंगामा क्यों है बरपा। लेकिन सवाल उठ रहा है कि आप कह रहे हैं कि congress पार्टी को उन्होंने उल्लेख नहीं किया, साफ उन्होंने लिखा है कि भाई congress पार्टी से तो मिनिस्टर रहे हैं वो। संतोष जी।
नहीं, तो मैंने ये कहा congress शब्द का उल्लेख है क्या उसमें कहीं?
हम्म
मैं ये कह रहा हूं congress शब्द का उल्लेख उसमें कहीं नहीं। आशुतोष जी आप ध्यान से देखिए।
हम्म
दूसरा, उन्होंने जब सिंधिया जी ने खुद ही कह दिया कि स्टेटस बदलने पर इतना हंगामा बरपाने की जरूरत नहीं है, तो मैं समझता हूं सारी बातें यहीं समाप्त हो जाती हैं।
हम्म हम्म ठीक है प्रवेश जी, क्या सिर्फ यहां पर ये बात यहीं समाप्त हो जाती या फिर कहीं ना कहीं ये बिटवीन कहा पर्दे के पीछे की कहानी कुछ और है, नाराजगी है जो कहीं कहीं स्फुटित होती रहती है, रह रहकर सामने आती रहती है, क्या क्या कहेंगे प्रवेश जी आप इसमें?
आशु जी, बिल्कुल सही बात आपने कही कि पिछले काफ़ी कुछ समय से सरकार बनने के बाद जब उस समय वो सांसद थे, फिर जब लोकसभा चुनाव हुए, सिंधिया जी अपना चुनाव हार गए, तो उनको कहीं ना कहीं अपने वजूद को बचाने के लिए कुछ पद चाहिए था। एक कयास अक्सर लगाते रहे, उनके समर्थकों ने भी मांग की कि उनको प्रदेश अध्यक्ष बनना है, तो लेकिन अभी वो कयास ठंडे होते दिख रहे थे।
हम्म हम्म
सरकार में भी ऐसा कहा जा रहा है कि उनकी ज़्यादा नहीं चल पा रही है, ऐसे एक आध उदाहरण गॉसिप में ज़रूर सामने आते हैं।
जी।
तो ये सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनने का भी एक तरीका हो सकता है। दूसरा, एक मैसेज देना पार्टी लाइन को या हाई कमांड जिसे कह दें, चूंकि ये राहुल गांधी के नज़दीकी माने जाते थे, अब ऐसा कहा जा रहा है कि आईसीसी में भी राहुल गांधी की बात ये बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट वो ले नहीं रहे हैं, तो इनको ये खतरा सता रहा है कि इनका वजूद नहीं खत्म हो, मुझे ऐसा लगता है, ये मेरा मानना है।
हम्म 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 हम्म
तो सेंटर ऑफ अट्रैक्शन बनने के लिए भी ये शिगुफा छेड़ा गया है। हालांकि ये बात सही है कि उन्होंने पहले कभी congress शब्द का उल्लेख ऐसा सच नहीं किया, कम से कम मेरी नज़र में नहीं आया ऐसा।
हम्म हम्म हम्म
न केवल congress बल्कि bjp में भी आप शिवराज सिंह चौहान जी की ट्विटर देखेंगे तो अब उन्होंने भी उसको पब्लिक सर्वेंट कर दिया, उन्होंने भी bjp हटा दिया है, जबकि पहले चीफ मिनिस्टर वगैरह था।
जी। हम्म जी। हम्म
तो ये बहुत ही स्वाभाविक चीज़ है। हालांकि ये सेंटर ऑफ अट्रैक्शन और कहीं ना कहीं Scindia ji party high command को मैसेज देना चाहते हैं कि मुझे वापस आप सेंटर ऑफ पॉलिटिक्स में लाएं, सत्ता में ना सही, कहीं ना कहीं आप बैठाएं, सो that मैं अपना वजूद बचा पाऊं और अपने आगे भविष्य को लेके भी थोड़ा सा उनके मन में कुछ ना कुछ संशय होगा।
हम्म हम्म सर्वाइवल का यहाँ पर उनको एक वो संकट नजर आ रहा है।
एग्जैक्टली।
और कहीं ना कहीं प्रवाल जी, मैं आपसे भी समझना चाहूंगा, जब सिंधिया जी का एक करिश्मा व्यक्तित्व माना जाता है, संतोष गौतम जी भी अगर ऑन कैमरा बोलेंगे कि भाई बहुत जबरदस्त व्यक्तित्व है उनका, बड़े सीनियर पार्टी लीडर हैं, फिर इतना अगर उनका असेट है, इतनी बड़ी वो पूंजी है congress पार्टी के लिए, और कहीं ना कहीं उनके मन की बात इनडायरेक्टली सामने आती भी रही है कि भाई अगर उनको बड़ी भूमिका दी जाती है प्रदेश अध्यक्ष की तो निभाने को तैयार है। उनके समर्थक मंत्री भी खुलेआम बोलते हैं कि सिंधिया को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए। फिर congress पार्टी के जो आला कमान है ज्योतिरादित्य सिंधिया को प्रदेश अध्यक्ष क्यों नहीं बनाना चाहती? और अब इसको मैं पूरे परिप्रेक्ष्य को अगर जोड़ता हूं इसमें मौजूदा ट्विटर के जो कंट्रोवर्सी उससे, तो क्या प्रदेश अध्यक्ष नहीं बनने की जो टीस है वो जो जैसे प्रवेश जी भी इशारा कर रहे हैं, ये वही टीस है जो सामने आ रही है?
देखिए आशुतोष जी, ये सही है कि ज्योतिरादित्य सिंधिया जो है एक महान व्यक्तित्व के धनी है, उनको जो है उनके ब्लड में उनकी राजनीति है। उनके पूज्य पिताजी केंद्रीय मंत्री रहे माधवराव सिंधिया जी, उनकी भी बहुत इच्छा थी कि मध्य प्रदेश में वो एक बार मुख्यमंत्री बनते, लेकिन उस समय के जो चांसेस थे वो मुख्यमंत्री नहीं बन पाए। ये टीस कहीं ना कहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया को हमेशा से रही है और समय समय पर वो अपने समर्थकों के साथ इसको लेकर कहते भी रहे हैं। ये मौका था जब उनको लगता था कि जैसे राजस्थान में सचिन पायलट को जो है वो नवाजा गया, ऐसे मध्य प्रदेश में उनको भी मौका मिलता, लेकिन वो नहीं हो पा रहा है कि congress का आंतरिक मामला है, हालांकि किसको क्या बनाए किसको क्या नहीं बनाए, लेकिन ज्योतिरादित्य सिंधिया का जो व्यक्तित्व है वो आकर्षक व्यक्तित्व है, युवाओं में काफी वो, और जो उनके समर्थक है वो भी, उनकी भी दिली इच्छा है, वो हमेशा मीडिया के सामने और ऑफ the record भी कहते रहे हैं कि उनको अध्यक्ष बनना चाहिए।
जी
बीच में आपको मालूम होगा उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए जाने की भी चर्चा सरगर्म हुई थी, इसको लेकर भी कहा जा रहा था।
चर्चा चली थी, बिल्कुल।
लेकिन अब जब 10-11 महीने हो गए वो घूम रहे हैं अपने क्षेत्र में, अपने संसदीय क्षेत्र में जा रहे हैं, और जहां भी जाते हैं तो उनके समर्थक जिस तरह से उनको पकड़ते हैं और एक ही बात नारेबाजी शुरू हो जाती है, तो उसको लेकर कहीं ना कहीं उनको लगता है कि कुछ ना कुछ तो मन में जरूर टीस है। और इधर जो भारतीय जनता पार्टी में जिनकी दो बुआएं हैं वो काफी पावरफुल है, वसुंधरा जी हो या यशोधरा जी हो, उनका भी कहीं ना कहीं प्रभाव है। तो एक प्रकार से जो समथिंग चांसेस जो बन रहे हैं, आप देखिए ऐसा कुछ लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि उनको वहां से कोई ऑफर मिल गया हो या वो चाहते हो, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी में भी इन दोनों जिस तरह से बिखराव की बात चल रही है, जिस तरह से गुडबाई चल रही है, एक ऐसा नेतृत्व की आवश्यकता है। तो मैं समझता हूँ ज्योतिरादित्य सिंधिया ट्विटर के माध्यम से ही सही एक बार उन्हें पुनः भोपाल से दिल्ली तक चर्चाओं का बाजार गर्म कर दिया।
प्रवेश जी, एक सवाल और उठ रहा है कि ये जो टाइमिंग को लेकर मैं सवाल पूछना चाहूंगा, दो टाइमिंग यहां पर है, एक महत्वपूर्ण ज्योतिरादित्य सिंधिया जी की पीएम मोदी जी से मुलाकात की खबरें आती हैं और इस समय महाराष्ट्र में जिस तरह की खींचतान चल रही है, उन दोनों अगर हम इसको परिप्रेक्ष्य में ले लें और उसके बाद ये ट्विटर को फिर मैं जोड़ता हूं, तो क्या आपको कुछ इसमें लिंक दिखाई दे रहा है?
और आशुतोष जी, मराठा जो राजनीति है उसको भी साथ लीजिए, क्योंकि ये मराठा उससे मराठा से उनके पारिवारिक संबंध भी रहे।
जी हाँ बिल्कुल, सिंधिया जो घराना है वो मराठा राजनीति पारिवारिक संबंध, जी
बिल्कुल आशु जी, प्रवाल जी ने कहा मराठा कनेक्शन तो है ही है। दूसरा, मुझे ऐसा लगता है कि scindia जी ने समय का सदुपयोग किया है, सही समय पे सही चीज़ सामने लाई है, क्योंकि अभी कहीं ना कहीं congress पार्टी को महाराष्ट्र में सत्ता में एंट्री मिलते दिख रही है। हालांकि उनके सपने सच होंगे या नहीं वो तो आने वाला समय या कल सुप्रीम कोर्ट जो फैसला सुनाएगा उसके अनुसार या फ्लोर टेस्ट के बाद पता चलेगा। पर scindia जी को ये चीज़ सामने समझ में आने लगी है कि ये राइट टाइम है, पार्टी इस समय प्रोग्रेसिव मूड में देख रही है। 3 प्रदेश में आए हैं, अभी जो हाल ही में विधानसभा के जो रिजल्ट आए हैं उसमें कहीं ना कहीं congress ने अप्रत्याशित सीटें जीती हैं जो उन्होंने भी नहीं सोची थी। तो scindia जी को दिख रहा है ये राइट टाइम है, मैं यदि पोजीशन पे आता हूँ तो कहीं ना कहीं मेरा वजूद बचा रहेगा, अदरवाइज कहीं फ्यूचर में उनको वजूद में समस्या आनी है। एक ये माना जाता है राजनीतिक विश्लेषण के दौरान मैंने भी कई बार महसूस किया है कि मध्य प्रदेश में सत्ता के 3 छोर चल रहे हैं, तो वो तीसरा छोर को 2 छोर मिलकर अलग करके रखे हैं, ये चाहते हैं कि वो भी सत्ता की धुरी में बीच में आ जाएं। तो ये राइट टाइम है, congress पार्टी थोड़ा प्रोग्रेसिव मोड पे दिख रही है, वापस आके सत्ता में या संगठन में एक महत्वपूर्ण पद पाके आगे अपने जो क्षेत्र में राजनीति वजूद बचाने की लड़ाई है, क्योंकि इस बार वो हारे हैं जो लगभग किसी ने नहीं सोचा था। मुझे नहीं लगता किसी ने विश्लेषण किया होगा कि scindia जी लोकसभा हारेंगे, पर हारने के बाद उनको भी ये चीज़ समझ में आई है, फील्ड में नहीं आए तो फ्यूचर कहीं ना कहीं सस्पिशियस है।
संतोष जी, देखिए दिग्विजय सिंह जी भी तो चुनाव हारे थे, लेकिन उनको इस तरह से दरकिनार नहीं किया गया और उनके जो बेटे हैं वो कैबिनेट मंत्री हैं, महत्वपूर्ण विभाग है नगरीय प्रशासन विभाग का। उनके दूसरे रिश्तेदार हैं प्रियव्रत सिंह, उनको भी ऊर्जा विभाग का महत्वपूर्ण विभाग सौंपा गया है और उनके कई समर्थक मंत्री हैं, उन्हें भी काफी महत्वपूर्ण विभाग दिए गए हैं। लेकिन ज्योतिरादित्य scindia जी को लेकर दिक्कत क्या congress पार्टी में है? मतलब क्या लगता है कि अगर वो प्रदेश अध्यक्ष बन जाएंगे तो क्या हो जाएगा?
आशुतोष जी,
मतलब ये टकराहट की वजह क्या है? क्योंकि इसकी देखिए, इसमें देखिए हम आप सत्तारूढ़ दल हैं, ये सिर्फ आपकी पार्टी का इंटरनल जो फोरम नहीं है, इससे कहीं ना कहीं जनता भी प्रभावित होती है, क्योंकि सरकार में बैठे लोग भी आपकी पार्टी से ही चुनकर गए जो सरकार में मंत्री बने।
मुझे 2 मिनट का समय दीजिए आप।
जी बिल्कुल,
मैं ये कह रहा हूं कि आपने अभी कहा कि दिग्विजय सिंह जी को महत्व दिया गया, उनके बेटे को कैबिनेट मिनिस्टर बनाया गया। क्या scindia जी का कोई बेटा विधायक बना है जिसे कैबिनेट मिनिस्टर बनाया जा सकता था? उनके समर्थक, चाहे वो तुलसीराम सिलावट हो, गोविंद राजपूत हो, सुनिए सुनिए आप, क्यों आपने जयवर्धन जी का उदाहरण दिया, तो आप अगर परिवारवाद पर जाएंगे तो उनके परिवार को कोई सदस्य विधायक नहीं बना था।
अगर उनका बेटा हो तो बना देते आप, क्या कहना चाह रहे हैं? हाँ नहीं, मतलब अगर उनका बेटा होता तो आप लोग बना देते हैं।
सुनिए सुनिए, नहीं अगर बनाते तो आप नहीं, तो अभी आपने क्या तुलना की?
यही उनकी वो होती है, मतलब मापदंड होता है ना, पैमाना होता है आपका।
अभी आपने तुलना की कि दिग्विजय सिंह के जयवर्धन सिंह जी को महत्व दिया गया।
नहीं, मैं तुलना में तो बता रहा हूँ साहब, उनसे उनसे दिक्कत क्या आप लोगों को?
मेरी बात सुनिए आप, उनके सभी समर्थक, चाहे गोविंद राजपूत हो, इमरती देवी हो या फिर तुलसी सिलावट हो, ये सभी मंत्री नहीं बने हुए। प्रद्युम्न सिंह तोमर, क्या ये मंत्री नहीं बने हुए हैं?
मतलब आप ये मानते हैं ना कि ये scindia खेमे के हैं?
scindia जी को बिल्कुल scindia खेमे के, बिल्कुल scindia खेमे के।
अच्छा,
तो मेरी बात सुनिए आप, scindia जी को अपना नेता मानते हैं वो, और उसके बाद में scindia जी को राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया है। प्रियंका गांधी क्या है? राष्ट्रीय महासचिव ही तो है। scindia जी को और प्रियंका जी को उत्तर प्रदेश में बराबरी का चार्ज दिया गया था। महाराष्ट्र में स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन बने scindia जी, जिसके अंतर्गत मल्लिकार्जुन खड़गे जैसे दिग्गज नेता ने काम किया।
अच्छा, ये खेमा शब्द आ रहा है क्योंकि इसके कहीं ना कहीं जो है ना ये बैकग्राउंड में खेमा भी बहुत महत्वपूर्ण शब्द है।
और कितनी बातों की बात करते हैं आप?
मैं और संतोष जी आपको 2 मिनट और दूंगा और आपसे समझना चाहूंगा।
नहीं, खेमा नहीं, हर नेता के अपने अपने फॉलोअर होते हैं और किसी भी पार्टी में काम करने, किसी भी पार्टी में काम करने के लिए बिल्कुल
नहीं, अब आपने कहा कि scindia जी के खेमे से मंत्री हैं, तो उनकी जो आसक्ति है, उनकी जो आसक्ति है वो कमलनाथ सरकार के प्रति है, मुख्यमंत्री कमलनाथ के प्रति है या scindia जी के प्रति है? जो कैबिनेट मंत्री है, जो scindia खेमे के हैं, जिनका नाम आपने लिया है,
पूरी तरह से कमलनाथ सरकार के अंदर काम कर रहे हैं।
कमलनाथ जी के प्रति है, scindia जी के प्रति है?
बिल्कुल कमलनाथ जी के प्रति है और scindia जी भी उनके मार्गदर्शक है जो शुरू से रहे हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पे कमलनाथ जी मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं तो पूरी तरह से एक एक, चाहे आप शुद्ध के लिए युद्ध अभियान देख लीजिए, तुलसी सिलावट जी का शुद्ध के लिए युद्ध अभियान जो है वो किसके नेतृत्व में चल रहा है?
अब चूंकि किंतु परंतु लगा लेते सर आप। हाँ हाँ।
कमलनाथ जी के नेतृत्व में चल रहा है। लेकिन अगर scindia जी का भी उनको मार्गदर्शन मिलता है तो मैं उसमें कुछ गलत नहीं समझता हूं। scindia जी हो, दिग्विजय सिंह जी हो, कांतिलाल भूरिया जी हो, अरुण यादव जी हो, जितने भी राहुल सिंह जी हो,
अब scindia जी तो कहते हैं कि पकड़ के छोड़ो मत, ये तक बोलते हैं वो शुद्ध के युद्ध पे, जिनका जिक्र आपने किया तुलसी सिलावट जी को, यानी कि वो खुद कह रहे हैं अपने मंत्री से पकड़ के अब छोड़ रहे हो, ऐसा करो मत, ऐसा बोल रहे हैं।
जितने भी वरिष्ठ नेता हैं। नहीं नहीं नहीं, देखिए अब ऐसा है कि अगर बाल की खाल निकालना हो तो ऐसी तमाम चीजें आ सकती हैं, लेकिन मैं समझता हूं कि तुलसी सिलावट जी ने शुद्ध के लिए युद्ध अभियान के तहत जिस तरीके से गंभीर प्रयास किए शायद मध्य प्रदेश में कभी नहीं हुए थे इसके पहले।
ठीक है प्रबाल जी, मैं आपसे एक सवाल लेना चाहूंगा। scindia जी का राजनीतिक भविष्य आप किस तरह से देख रहे हैं? ये पल पल जो है वो इस तरह की टैक्टिक अपनाएंगे, स्टेटस बदलेंगे, फिर बाद में क्लैरिफिकेशन देंगे, फिर उनके समर्थक मंत्रियों के बयान आएंगे कि महाराज को ये करो। मतलब ये देखिए, समझिए बात को, इससे हमारे प्रदेश की भी विकास की जो ग्रोथ है, हम लोग का भी माइंडसेट है, आप भी वरिष्ठ पत्रकार है, प्रवेश जी भी हैं, तो एक स्टेटस मेंटेन नहीं हो पाता है कि हम लोग विकास के लेकर सवाल पूछें या गवर्नमेंट की स्टेबिलिटी को लेकर सवाल पूछें।
बिल्कुल आशुतोष जी, आपने बिल्कुल सही कहा है। आप देखिए पिछले 11 महीने से अगर आप देखेंगे तो कम डाउन शुरू से चल रहा है, कभी कुछ कभी कुछ, कभी विज्ञापन, अखबार में विज्ञापन को लेकर, कभी उमंग सिंघार के बयान को लेकर, कभी दूसरे, तो ये तमाम चीजें। और मैं एक बात बताऊं आपको, congress के अंदर जो एक शब्द है गुटबाजी, वो उसको उनके खून में है, उसको वो अपनी आंतरिक परितंत्र भी मानने लगे हैं और वो ये नहीं करेंगे तो उनको राजनीति करने में मजा नहीं आएगा। आप देखिए दिग्विजय सिंह जब मुख्यमंत्री रहे 10 साल, उस समय आप देखिए श्यामाचरण शुक्ल, विद्याचरण शुक्ल, मोतीलाल वोरा और तमाम अरविंद नेता, तमाम जो नेता थे वो कहीं ना कहीं से उनके बयान हमेशा आते रहते थे, उनके खिलाफ बयान आते रहते थे। लेकिन दिग्विजय सिंह ने निरंतर 10 साल पारी खेली और सभी अपने जितने भी उनके उस समय के साथी नेता थे उनको सबको किनारे कर दिया और उन्होंने 10 साल चलाए। सवाल ये उठता है कि congress के अंदर ये जो मैंने आपसे कहा ये परंपरा शुरू से रही है, एक दूसरे की यहाँ पे गुफरान आजम साहब थे पूर्व सांसद, वो किस तरह के बयान आते उनके आते थे, वो राहुल गांधी और सोनिया गांधी के खिलाफ भी खुलकर बोलते रहे हैं। तो तमाम नेता जो है वो एक दूसरे को हमेशा से बोलते रहे हैं। लेकिन ताज़ा मामले में मैंने जैसा फिर कहा कि ज्योतिरादित्य scindia जी का जो मामला है, उनके जो समर्थक है वो उनके लोकसभा क्षेत्र हो या चाहे मध्य प्रदेश के हर कोने में उनके जो समर्थक हैं, उनके गुट के लोग हैं, वो इस बार उनको चाहते हैं अगर वो मुख्यमंत्री नहीं बन पाए तो प्रदेश अध्यक्ष तो कम से कम बने। उसको लेकर जिस तरह से उनके ऊपर एक प्रेशर है, एक मानसिक रूप से उनको तैयार किया जा रहा है, तो उसके बाद मेरे को लगता है मेरी बात से आप लोग सब सहमत होंगे कि अब वो चाहते हैं अभी नहीं तो कभी नहीं, क्योंकि वो हमेशा अपने पूज्य पिताजी माधवराव scindia का उदाहरण देते रहे कि किस तरह से उनको जो है इन तमाम वरिष्ठ नेताओं ने उस समय के उनको सीएम बनने से दूर किया था।
जी ठीक है, हम छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं। ब्रेक के बाद हम भारतीय जनता पार्टी के प्रतिनिधि से भी बात करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी जो कि लगातार हमलावर हुई है इस पूरे मुद्दे को लेकर, और भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय ने भी ताबड़तोड़ हमला किया है, तो भारतीय जनता पार्टी का इस पे क्या रुख है, उस रुख से भी हम आपको रूबरू कराएंगे। सिर्फ थोड़ी देर का हम ब्रेक ले रहे हैं, ब्रेक के बाद फिर हाजिर हो रहे हैं।
लोगों के लिए लड़ाई, फिर लोग ही सबसे पीछे। जनता के लिए वायदे, फिर फायदे में जनता ही पीछे। आवाम के लिए सियासत, फिर हुकूक में आवाम ही पीछे। Public first, India first news का ऐसा मंच जहां सिर्फ और सिर्फ आपके मुद्दे पहले, आपकी आवाज फर्स्ट। देखिए public first, voice of public, only on India first news. लोगों के लिए लड़ाई, फिर लोग ही सबसे पीछे। जनता के लिए वायदे, फिर फायदे में जनता ही पीछे। आवाम के लिए सियासत, फिर हुकूक में आवाम ही पीछे। Public first, India first news का ऐसा मंच जहां सिर्फ और सिर्फ आपके मुद्दे पहले, आपकी आवाज फर्स्ट। देखिए public first, voice of public, only on India first news. लोगों के लिए लड़ाई, फिर लोग ही सबसे पीछे। जनता के लिए वायदे, फिर फायदे में जनता ही पीछे। आवाम के लिए सियासत, फिर हुकूक में आवाम ही पीछे। Public first, India first news का ऐसा मंच जहां सिर्फ और सिर्फ आपके मुद्दे पहले, आपकी आवाज फर्स्ट। देखिए public first, voice of public, only on India first news. लोगों के लिए लड़ाई, फिर लोग ही सबसे पीछे। जनता के लिए वायदे, फिर फायदे में जनता ही पीछे। आवाम के लिए सियासत, फिर हुकूक में आवाम ही पीछे। Public first, India first news का ऐसा मंच जहां सिर्फ और सिर्फ आपके मुद्दे पहले, आपकी आवाज फर्स्ट। देखिए public first, voice of public, only on India first news. लोगों के लिए लड़ाई, फिर लोग ही सबसे।
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। भारतीय जनता पार्टी से महेश शर्मा जी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। महेश जी, इस पूरे घटनाक्रम में स्टेटस ही तो बदला है, आपने तो इतना हाय तौबा मचा दी है कि congress पार्टी भी जो है अब डिफेंसिव हो गई है और क्लैरिफिकेशन पे क्लैरिफिकेशन आए जा रहे हैं, पूरे देश भर में चर्चा का विषय बन गया है। तो स्टेटस तो आपके शिवराज जी ने भी बदला था, उसमें तो इतना हंगामा नहीं हुआ।
आशुतोष जी, सार्वजनिक जीवन में जब कोई भी नेता हो, कोई भी नेतृत्व करता हो, तो उसका स्टेटस जो है वो जनता तय करती है और जनता ने मुझे लगता है सीमांत और सीमंत सिंधिया का स्टेटस तय कर दिया है। आप हम तय करने वाले कोई नहीं होते हैं, लोकतंत्र में जनता ही भगवान है, स्टेटस वो तय करती है। मेरे लिख देने से या आपके लिख देने से कि मैं जनसेवक हूँ, मैं जनसेवक नहीं हो जाता। उसके लिए जनता के बीच 24/7 काम करना पड़ता है। ये खैर ज्योतिरादित्य सिंधिया जी का व्यक्तिगत विषय है कि उन्होंने क्या स्टेटस डाला है, लेकिन कहीं ना कहीं जो दिख रहा है कि वो एक हाशिए में congress पार्टी पे चले गए हैं और उसी की परिणति कहीं ना कहीं उनके स्टेटस में भी झलक रही है। जिस प्रकार से सिंधिया जी का जो दुख है, जो पीड़ा है, तो वो मुझे लगता है एक बेबाक नेता के रूप में जाने जाते हैं। उन्होंने किसान कर्ज माफी पे congress की जो सरकार है जिसका फेलियर रहा है उसको उन्होंने उजागर किया, बहुत अच्छी बात है, साधुवाद के पात्र हैं सिंधिया जी। सिंधिया जी वो नेता है जो कहीं ना कहीं हर विषय को बहुत स्पष्ट के रूप से रखते हैं, तो मुझे लगता है कि ये भी उन्हें स्पष्ट करना चाहिए कि आखिर उन्हें कौन प्रताड़ित कर रहा है। कहीं दिग्विजय सिंह जी तो प्रताड़ित नहीं कर रहे हैं, कहीं उनको प्रताड़ित करने में कमलनाथ जी का हाथ तो नहीं है। ये सारे विषय उनको स्पष्ट करने चाहिए, क्योंकि वो दबे कुचले अगर इस प्रकार से स्टेटस बदलना, सोशल मीडिया पे लिखना, ट्विटर पे लिखना, आप एक बेबाक नेता के रूप में जाने जाते हैं। आपकी पार्टी में तो हर स्तर का लोकतंत्र है, हर इस प्रकार का लोकतंत्र है, जिस प्रकार का लोकतंत्र है हमने सबने देखा है, जूते से लेके और कुर्ते तक क्या क्या नहीं होता इस पार्टी में।
ठीक, बड़ी बात। ठीक है।
तो फिर तो मुझे लगता है उन्हें बहुत साफगोई से जनता को ये बताना चाहिए कि आखिर उन्हें कौन पीड़ित प्रताड़ित कर रहा है।
प्रवेश जी, ये सवाल तो वाजिब है और ये कहीं ना कहीं ये चर्चा का विषय भी है कि भाई सिंधिया जी बहुत ही डायनामिक पर्सनैलिटी के हैं और इतने बड़े स्टेटस उनको ऑलरेडी है, उनकी एक पूरी लीगेसी है। उनकी बुआ जो है सीएम रह चुकी हैं, उनके फादर यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं, खुद यूनियन मिनिस्टर रह चुके हैं, उनकी एक और बुआ है जो मध्य प्रदेश में कैबिनेट मिनिस्टर रह चुकी है। मतलब पूरी एक लीगेसी सिंधिया खानदान की। और राजमाता सिंधिया के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी की मतलब फाउंडर मेंबर रही हैं। उसके बाद अगर उसे ट्वीट करके या हल्की फुल्की अपनी नाराजगी दिखा के, क्या उनके मन में क्या चल रहा है इस समय, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या वो डिसाइड नहीं कर पा रहे या ऑप्शंस खूब सारे उनके सामने अब सामने मौजूद हैं।
आशु जी, बिल्कुल सही कहा आपने। इस समय मुझे ऐसा लगता है कि उनके पास इस समय ऑप्शंस बहुत सारे मौजूद हैं। अभी हाल ही में महाराष्ट्र का जो घटनाक्रम घटित हुआ, एनसीपी से हट के अजीत जी ने कब समर्थन दिया और कब डिप्टी सीएम की शपथ ले ली, काफ़ी लोगों को नहीं मालूम पड़ा।
कहीं मेरे मन में एक सवाल उठता है कि क्या scindia जी आने वाले समय में मध्य प्रदेश का अजीत पवार साबित होंगे? अभी हाल ही में मैंने देखा सोशल मीडिया में एक मैसेज भी आया कि ट्विटर पे मामा की वापसी को लेके ट्रेंड होने लगा है, शायद कंफर्म नहीं है पर ऐसा मैसेज आया। तो क्या scindia जी ये मैसेज देना चाहते हैं कि आप मुझे पद दे दीजिए और नहीं तो फिर मैं अजीत पवार बन जाऊंगा? तो ये भी एक सवाल है। दूसरा एक जो आशु जी सबसे इम्पोर्टेंट पहलू है, अभी आपने भी चर्चा की बच्चों को लेके, मध्य प्रदेश की राजनीति में तीन धुरी की जो बात चल रही है, तो दो धुरी मुझे ऐसा लगता है कि उनका लंबा समय अब राजनीति में नहीं है, 5 साल 6 साल 7 साल, इससे ज़्यादा का नहीं मुझे लग रहा। तो उनके अपने बच्चों को स्टेब्लिश करने में शायद उनका ध्यान ज़्यादा है। जबकि scindia जी के केस की बात करूँ तो scindia जी का राजनीतिक करियर अभी बहुत लंबा है। यदि और दूसरा एक चीज़ मैंने और भी नोटिस की है, स्वयं अपने पत्रकारिता के दौरान उनके भाषणों का विश्लेषण किया है, तो वो मास लीडर हैं। एक होता है पब्लिक पॉलिटिक्स, एक होता है पार्टी पॉलिटिक्स। जबकि हमारे चीफ मिनिस्टर साहब हमेशा पार्टी पॉलिटिक्स में रहे हैं, मैनेजमेंट के माहिर माने जाते हैं। तो ज्योतिरादित्य scindia एक लोगों के बीच में अट्रैक्ट करने वाला चेहरा है। उनका एक मेरे हिसाब से 45-46 साल के होंगे उनकी उम्र होगी, तो उनका राजनीतिक जीवन अभी 25 साल से ज़्यादा का है। वेयरएज जो दूसरी जो धुरी है मध्य प्रदेश की राजनीति की या सत्ता की, उनका राजनीतिक करियर मुझे 5 साल 10 साल से ज़्यादा का नहीं दिखता। तो एक ये भी है कि हम अपने आने वाले वंश को या बच्चों को एक सही पोजीशन पे खड़ा कर दें, किसी ऐसे को सामने न लाएं जिसका लंबा राजनीतिक भविष्य है, ताकि लंबे समय तक उसका नाम चले। तो ये भी कहीं इंटरनल एक द्वंद्व चल रहा है या कह लें congress पार्टी के अंदर विचार चल रहा होगा। तो scindia जी सही समय पे एक मैसेज कन्वे कर रहे हैं। एक सोशल मीडिया में खबर भी चल रही है, आपने भी चर्चा की कि उनकी मोदी जी से मुलाकात हुई, हाल अमित शाह से भी हुई थी।
जी जी।
और अमित शाह जी के बारे में वैसे भी कहा जाता है कि वो जो करते हैं वो किसी को पता नहीं चलता, क्या पता उनसे मुलाकात हो गई हो और एक आध महीने में वो bjp ज्वाइन कर लें, कोई बड़ी बात नहीं है।
पता नहीं चलता। मैं जी ज्वाइन कर रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी आप स्वागत करेंगे?
देखिए, सोशल मीडिया पे चल रही खबरों को मैं बिल्कुल पुष्टि नहीं करता।
नहीं, मतलब आप भारतीय जनता पार्टी का scindia जी को लेकर क्या रवैया है?
मैं बहुत स्पष्ट कहता हूं, भारतीय जनता पार्टी के सिद्धांत से प्रभावित होकर जो भी व्यक्ति आए उसका तो स्वागत है, लेकिन जो भी सोशल मीडिया पे इस प्रकार की खबरें चल रही हैं उसकी हम कहीं पुष्टि नहीं करते हैं।
प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर स्वीकार करेंगे क्या आप ज्योतिरादित्य scindia जी को भारतीय जनता पार्टी के?
आने वाला
अगर इस तरह का ऑफर उन्हें मिलता है तो आप लोग स्वीकार करेंगे?
समय भारतीय जनता पार्टी किसी प्रकार के किसी ऑफर में विश्वास नहीं करती। भारतीय जनता पार्टी के रीति नीति सिद्धांत से जुड़ के जो भी आता है उस प्रत्येक व्यक्ति का स्वागत है।
नहीं भाई, वो congress पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नहीं बन रहे तो आपकी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष बनाने को तैयार हैं उनको?
ये पूरा जो निर्णय है केंद्रीय नेतृत्व, प्रादेशिक नेतृत्व मिलकर तय करता है।
कैसा व्यक्तित्व लगता है महेश जी आपको scindia जी का?
नहीं, scindia जी अच्छे नेता हैं और निश्चित रूप से हमने इस बात को कभी नहीं नकारा, लेकिन वो अपने ही दल में जिस प्रकार से हाशिए पे हैं और लगातार जो वो बात उठा रहे हैं, सरकार की जो नीतियां रहे हैं, सरकार की जो नीतियां हैं,
संतोष जी आप सुने जा रहे हैं, मैं देख रहा हूं कि लगातार दोनों वरिष्ठ पत्रकार और भारतीय जनता पार्टी के जो प्रवक्ता हैं वो कह रहे हैं कि हाशिए पर हैं, हाशिए पर, हाशिए पर। मैं मान लूं मौन स्वीकृति आपकी, मैं मान लूं मौन स्वीकृति आपकी कि scindia जी हाशिए पे congress पार्टी में।
मेरी बारी आएगी मैं बोलूंगा, मैं बिल्कुल मेरी बारी आएगी मैं बोलूंगा। अभी मैं
संतोष जी मुस्कुरा रहे हैं।
अगर मैं बीच में बोलूंगा
मतलब आप स्वीकार कर रहे हैं, आपकी मौन स्वीकृति है।
सवाल ही पैदा नहीं होता। आप अपने शब्द मेरे नहीं बना रहे आप।
आपकी पार्टी के इतने बड़े लीडर के बारे में कहा जा रहा है कि आपकी पार्टी में उनको हाशिए पे धकेल दिया गया है।
देखिए
देखिए, अगर मैं बीच में बोलूंगा, अगर मैं बीच में बोलूंगा तो आप कहेंगे
And you are sitting quiet.
संतोष जी एक अच्छे व्यक्ति हैं।
कि मैं बहस को इंटरप्ट कर रहा हूं।
मतलब आप या तो
देखिए संतोष जी भी अच्छे
आप
नहीं, मतलब
व्यक्ति हैं और सत्य को स्वीकार रहे हैं, उनकी मौन
कहिए तो मैं बार बार बीच में बोलता हूं, या मेरी बारी आने पर बोलूं।
नहीं, मतलब इतने बड़ा स्टेटमेंट वो दे रहे हैं,
स्वीकृति इस बात का प्रमाण है। Scindia जी हाशिए पर है,
आशुतोष जी मेरी बात सुनिए, महेश भाई थोड़ी देर शांत रहिए।
नहीं आपने उंगली भी रेज नहीं करी है सर, मैं तो आपको मौका देता।
नहीं, उंगली क्या रेज करी आप?
मतलब अगर आप बोल देते नहीं ये गलत बात है, मुझे मौका दीजिए, मैं तो ये देख रहा हूँ कि बॉडी, मैं तो आपका एक्सप्रेशन देख रहा था।
मैं सोच रहा था मेरी बारी आएगी, मेरी बारी आएगी, क्रमवार जवाब दूंगा मैं। आशुतोष जी मैं क्रमवार जवाब दे रहा हूं।
लेकिन संतोष जी सत्य को स्वीकारने में विश्वास करते हैं, मुझे ऐसा लगता है।
मेरी बात सुनिए, भारतीय जनता पार्टी ने 15 सालों में जो सत्ता की मलाई खाई, जो जंगल राज चला, जो डंपर माफिया चला, जो व्यापक माफिया, आप
अब ये कहां से मतलब
अरे भैया Scindia
पूरी बात सुनिए,
बात Scindia जी की हो रही है।
जी पे बात करिए, Scindia जी पे विषय पे बात करिए।
पूरी बात सुन लीजिए। मैं विषय पे ही बात कर रहा हूँ।
मैं 15 साल गिनाना प्रारंभ करूंगा तो आप बोल नहीं पाएंगे।
मेरी विषय अगर विषय से भटकता देखूं तो आप बोलना, पहले बात कंप्लीट होने दीजिए।
फिर विषय पे बात करिए, विषय पे बात करिए
महेश भाई आप मेरे बीच में मत बोलिए, आपके बीच
संतोष जी बोलिए, बोलिए।
संतोष जी, विषय पे बात करिए, पहले विषय पे बात करिए।
में मैंने बोला था, आपके बीच में मैंने बोला था, आप प्लीज चुप रहिए।
आशु जी विषय पे बात होगी,
आशुतोष जी इनको चुप कराइए,
संतोष जी को बोलने दीजिए।
डिबेट में विषय पे बात करिए।
संतोष जी विषय पे आप अपनी बात रखें।
मैं विषय पर अपनी बात रख रहा हूं। तो भारतीय जनता पार्टी की सत्ता के प्रति छटपटाहट इतनी है कि यदि congress के किसी नेता का स्टेटस चेंज हो जाता है तो उसमें भी अपनी संभावना देखने लग जाते हैं।
तो क्लैरिफिकेशन क्यों दे रहे हैं आप? फिर मत दीजिए ना, इग्नोर कीजिए।
ये नहीं देखते शिवराज सिंह हमने तो आपने चूंकि इस पर डिबेट रखी और आप मेरी बात सुनिए, तो हमारा फर्ज है, हमारा फर्ज है हम इस मुद्दे पर आए और अपनी बात रखें।
आपके तो थ्रू आउट में आपके स्टेटमेंट आ रहे हैं। अरे सर हमने डिबेट बाद में रखी है, Scindia जी का खुद क्लैरिफिकेशन आया है।
Scindia जी के ट्विटर के चेंज होने पर, उनके हैंडल के चेंज होने पर इतनी जब बात हो रही है, शिवराज सिंह के ऊपर क्यों नहीं प्रश्न चिन्ह उठाए गए कि उन्होंने लिख दिया कि मैं पब्लिक सर्वेंट हूं या मैं समाज सेवक हूं? तब क्यों नहीं बोला गया कि पूर्व मुख्यमंत्री क्यों हटा दिया?
और चौकीदार पे हंगामा करने वाले कौन थे?
क्या शिवराज सिंह हाशिए पर है? क्या अमित शाह नरेंद्र मोदी ने उनको हाशिए पर पटक दिया है?
जब चौकीदार स्टेटस लाखों लोगों ने लिखा तब आप हंगामा करने वाले लोग थे।
पूरे सोशल मीडिया में चर्चा है, पूरे सोशल मीडिया में चर्चा है कि शिवराज सिंह भारतीय जनता पार्टी में अलग थलग किए गए।
ये वही लोग हैं जब चौकीदार स्टेटस चला है पूरे देश भर में, तब
क्या ये गलत है? महेश जी आप जवाब दीजिए, क्या शिवराज सिंह को अलग थलग पटक दिया गया है? क्या व्यापम चोर को अलग थलग पटक दिया गया है?
किस प्रकार का आपका स्टैंड था congress पार्टी का?
क्या व्यापम चोर डंपर चोर से पीछा छुड़ाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी? आप बताइए, व्यापम चोर डंपर चोर से पीछा छुड़ाना चाहती है भारतीय जनता पार्टी?
देखिए ऐसा है, ये आप ही congress के साथ एक दिक्कत हो गई आशु जी, congress न्यायालय बन गई है, congress ही निर्णय करने लगी है आजकल, हर विषय में congress निर्णय करने की बात करती है, चाहे वो प्रहलाद लोधी का मामला हो, चाहे अन्य कोई मामले हो, congress न्यायालय से ऊपर अपने आप को समझती है।
आप बताइए, आप बताइए। लक्ष्मीकांत शर्मा का जो वीडियो वायरल हुआ है, लक्ष्मीकांत शर्मा का वीडियो वायरल हुआ, देखिए उसमें क्या कहा लक्ष्मीकांत शर्मा ने। इवन मोदी के बारे में क्या कहा आप देखिए, मोदी के बारे में शिवराज सिंह आपकी पार्टी के चाल चरित्र और चेहरे की पोल खोल के रख दी लक्ष्मीकांत शर्मा के वीडियो ने।
जिन्होंने 70 साल केवल इस देश को ये समझा कि इस देश में केवल एक परिवार का राज चलेगा, उनको ये लगने लगा है कि केवल हमारा राज जो छूट गया है उसके कारण।
लक्ष्मीकांत शर्मा के वीडियो को क्या कहना है पहले बताइए, आप बताइए।
अरे संतोष जी,
लक्ष्मीकांत शर्मा जो व्यापम चोर था, जो जेल काट कर आया है, उसके ऊपर क्या कहना है भारतीय जनता पार्टी?
ज्योतिरादित्य Scindia पे बात करिए, तू इधर उधर की बात न कर,
आप बताइए।
ठीक
केवल इतना बता कि भैया हमारा नेता हाशिया पे क्यों गया, हाशिया में क्यों
यही मैं भी कहना चाहता हूँ कि इधर उधर की बात मत करिए, बताइए 15 साल तक कारवां क्यों लूटा,
ठीक है
गया हमारा नेता?
आप बताइए।
प्रवेश जी, ठीक है प्रवेश जी, क्योंकि इस वक्त का मैं छोटी छोटी टिप्पणी लेना चाहूंगा। प्रवेश जी, क्या congress पार्टी आश्वस्त है, मध्य प्रदेश के जो लीडर्स हैं वो आश्वस्त है कि Scindia जी की नाराजगी को वो कहीं ना कहीं?
कहीं कोई नाराजगी नहीं आशु भाई, पूरे 5 साल ये सरकार चलने वाली है और आप देखिएगा कि कमलनाथ जी के जनहितैषी कार्यों के कारण एक और टर्म रिपीट करेगी ये सरकार।
Scindia जी को साथ लेके चलेंगे, Scindia जी को साथ लेके चल रहे हैं।
आप देखिएगा, ये ख्याली पुलाव पकाते रहिए महेश भाई, आप और आपकी पार्टी ये ख्याली पुलाव पकाते रहिए।
अरे हम तो कभी कह ही नहीं रहे भैया, अंतर्द्वंद तुम निपटा लो, खुद के झगड़े निपटा लो।
एक स्टेटस को चेंज करना, एक स्टेटस चेंज होना पर अपनी लार टपकाते रहिए, अपनी लार टपकाते रहिए, लेकिन ये congress की सरकार कहीं हिलने वाली नहीं है।
संतोष जी, स्वयं के झगड़े स्वयं निपटाए जाते हैं। अगर परिवार की बात करते हो तो बाहर नहीं आने चाहिए।
आपको झाबुआ ने सिखा दिया है, आपको फ्लोर टेस्ट में दिखा दिया है, अध्यक्ष के चुनाव में दिया है कि कमलनाथ का पैर है, ये हिलने वाला नहीं है।
स्वयं को केंद्रित करके पहले अपनी अपने नेताओं को लेके। ये लक्ष्मण सिंह जी को बताओ भाई, ये scindia जी को बताओ, ये जनता को बताओ, मुझे बताने की जरूरत नहीं है।
ये कमलनाथ का पैर है, ये हिलने वाला नहीं है। आप अपनी नाक टपकाते रहिए, अंगूर खट्टे है,
प्रवेश जी,
अरे
अंगूर खट्टे है।
एक सेकंड, संतोष जी, मैं जी संतोष, मैं प्रवेश जी से टिप्पणी में प्रवेश जी,
लक्ष्मण सिंह जी को बताओ ये वाली बात, ये scindia जी को बताओ, मुझे बता के कुछ नहीं होगा, जनता देख रही है आपको।
नहीं, अभी आप कह रहे थे मैं कुछ कह ही नहीं रहा हूं, आप कह रहे हो चिल्ला रहा हूं मैं, कौन सी बात है?
अरे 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 संतोष जी,
चिल्ला ही रहे, फ्रस्ट्रेशन दिख रहा है।
फ्रस्ट्रेशन आपका दिख रहा है।
मेरा जो मुझे लगता है जनता तय कर देगी क्या दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा है, आपका फ्रस्ट्रेशन दिख रहा है।
ठीक ठीक ठीक। प्रवेश जी, जिस तरह से महाराष्ट्र में भी हालांकि पूरी तरह से तस्वीर साफ होना अभी बाकी है, लेकिन जिस तरह से bjp ने मास्टर स्ट्रोक खेला और हम सभी को, हम भी पत्रकार बिरादरी भी स्तब्ध थे, क्योंकि सुबह के अखबार कुछ और कह रहे थे, टीवी की हेडलाइंस कुछ और कह रही थी, जिस तरह से अल सुबह जो शपथ ले ली गई, इस परिप्रेक्ष्य को देखते हुए क्या ज्योतिरादित्य scindia की कथित नाराजगी, मैं कथित शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं, संतोष जी ने आपत्ति ली इसलिए, क्या कथित नाराजगी को कहीं ना कहीं सहने की, अफोर्ड करने की स्थिति में मध्य प्रदेश congress पार्टी इस समय है? क्या उनको लगातार इग्नोर किया जा सकता है, या फिर कहीं ना कहीं उनको अब वक्त आ गया कि भाई अब आर या पार वाली स्थिति है कि भाई अगर इनको नहीं किया गया सही तरह से उनका सेटलमेंट तो कुछ भी हो सकता है? क्या कहेंगे प्रवेश जी आप?
बिल्कुल आशु जी, हालांकि मैं एक चीज़ बता दूं, मेरा खुद का अनुमान है कि मध्य प्रदेश की सत्ता congress की अभी तो स्थायित्व है, मुझे लग रहा है कि अपना कार्यकाल पूरा करेगी और scindia जी की समझ को देखते हुए ऐसा लगता है कि वो शायद ये कदम ना उठाएं।
जी जी हम्म
पर आने वाले समय राजनीति तो मौके की है, कब कौन किसका साथी बन जाए कोई नहीं कह सकता।
हम्म
तो महाराष्ट्र के परिप्रेक्ष्य को देखते हुए scindia जी ने ज़रूर एक दबाव बनाया है, तो ऐसा लग रहा है कि शायद congress पार्टी scindia जी को कहीं ना कहीं एडजस्ट करेगी।
हम्म
प्रदेश अध्यक्ष के बारे में तो ज़रूर अभी संशय बना हुआ है, क्योंकि वो भी एक सत्ता की दूरी हो जाती है।
हम्म
तो scindia जी को ऐसे की पोस्ट मुझे नहीं लगता कि congress पार्टी अभी देगी,
आशु भाई, इस पर मैं एक बात
जी,
पर कहीं ना कहीं उनकी नाराज़गी दूर करने के लिए मुझे लगता है कि चाहे हाईकमान हो, AICC हो, चाहे PCC हो, उनसे संपर्क जरूर स्थापित करेगी और आने वाले समय में उनकी जो भी इच्छाएं हैं वो मुझे लगता है पूर्ति की जाएंगी।
कहना चाहता हूँ।
अभी हाल प्रेशर टैक्टिक है, मुझे भी ऐसा लग रहा है।
मतलब ये प्रेशर टैक्टिक है उनकी। ठीक है, संतोष जी आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं ये कहना चाहता हूं कि कहीं कोई प्रेशर टैक्टिक्स नहीं है। scindia जी congress के सम्मानित नेता हैं और congress की जो सरकार बनी है उसमें उनका बहुत बड़ा रोल है। और राहुल गांधी से लेकर सोनिया गांधी से लेकर प्रियंका गांधी से लेकर कमलनाथ जी ये जानते हैं कि scindia जी हमारे लिए बेहद जरूरी हैं। मध्य प्रदेश congress के वो आधार स्तंभों में से एक है। और scindia जी की अगर कोई नाराजगी होगी तो scindia जी, अभी आपने कहा कि बहुत मुखर नेता है, सार्वजनिक करने से नहीं चूकेंगे। उन्होंने कोई सार्वजनिक बयान दिया क्या इस विषय में? इसलिए ये अंगूर खट्टे हैं महेश भाई, और आपकी पार्टी को बहुत इंतजार करना होगा। मुझे लगता है 5 वर्षों के बाद एक और टर्म कम से कम आपको इंतजार करना होगा अपनी सरकार बनाने के लिए।
मतलब आप 10 साल के लिए ही आश्वस्त हैं, इतना ही आप मानते हैं।
नहीं, मैं तो कह रहा हूं कम से कम आप शब्द ध्यान से सुनिए, आप
अरे देखिए संतोष जी,
ठीक है,
शब्द ध्यान से सुनिए।
अब मैंने आपकी बात सुन ली है, मेरी बात आ जाने दीजिए।
आप, मैंने कहा कम से कम हम आपकी तरह झूठी बातें नहीं करते कि 200 पार, अब की बार 200 पार, अब की बार 200 पार, और सरकार को लात मार के बाहर कर दिया जनता ने।
तो झूठ कौन बोल रहा है वो तो जनता तय करती है भाई कि किसने झूठ बोला था और किसने झूठ बोल के माफी मांगी है सुप्रीम कोर्ट में, ये फिर मैं बताऊंगा तो जनता को पता है ये वाली बात कि आपके क्षमा राहुल गांधी माफी मांगने गए थे सुप्रीम कोर्ट।
अरे छोड़िए ना लक्ष्मीकांत शर्मा पर आप बताइए, उनके वीडियो पर, लक्ष्मीकांत शर्मा के वीडियो पर बताइए, लक्ष्मीकांत शर्मा के वीडियो पर सफाई दीजिए।
ये सोनिया गांधी जमानत पे जो चल रही है, इनने माफी मांगी है कोर्ट से।
शिवराज के बारे में, मोदी जी के बारे में क्या कह रहे हैं लक्ष्मीकांत शर्मा, आप बताइए।
अरे चिल्लाने से डिबेट नहीं होती भाई।
जो व्यापम का चोर है, जो जेल काट कर आया, वो क्या कह रहा है, आप बताइए कि उसका माफिया कौन था।
आशु जी क्या है, ग्वालियर चंबल में जिस प्रकार से एक नारा चला था, ग्वालियर चंबल में जिस प्रकार से
सर टाइम कम है, वक्त कम है, थोड़ा जल्दी से।
आप लक्ष्मीकांत शर्मा पर एक टिप्पणी कर दीजिए, लक्ष्मीकांत शर्मा पर एक टिप्पणी कर दीजिए आप, लक्ष्मीकांत शर्मा प्लीज, लक्ष्मीकांत शर्मा,
एक नारा, अरे भैया शांत हो लो, फ्रस्ट्रेशन दिख रहा है। अरे मत अपने पास रखो संतोष भैया फ्रस्ट्रेशन।
ठीक है सर, महेश
लक्ष्मीकांत शर्मा।
देखिए ऐसा है,
जी अपनी बात जल्दी रखें
आशु भाई एक बात, एक टिप्पणी ले लीजिए इनसे लक्ष्मीकांत शर्मा के वीडियो पर।
Scindia जी को सामने रखकर धोखेबाजी करने का काम congress ने जिस ढंग से किया, ग्वालियर चंबल में एक नारा दिया, अब की बार Scindia सरकार, वहां की जनता ने इनको सीटें भी Scindia जी के नाम पे, Scindia जी के साथ जो धोखा किया गया, उसके बाद से जो प्रदेश अध्यक्ष का मामला आया, उसमें जो congress पार्टी उनको हाशिए पर रख के अलग थलग कर रही है, ये सारी चीजें दिख रही हैं।
सर, आप विषय दूसरा है, मैं माफी चाह रहा हूँ।
Scindia जी के समय समय पर जो बयान आते हैं, सरकार की सत्यता को उजागर करते हुए जो बयान आते हैं, वो सारी चीजें स्पष्ट करती हैं कि Scindia जी को किस ढंग से ये congress पार्टी हो चाहे केंद्रीय नेतृत्व हो, किस ढंग से अलग थलग करने का काम कर रहा है, और उसी की परिणति इस ट्वीट और इस माध्यम से हम देख रहे हैं।
ठीक है प्रवाल जी, ठीक है प्रवाल जी, जो congress पार्टी डिसाइड करेगी या यहाँ का जो ठीक है सर हम ये देने को तैयार हैं, उसमें Scindia जी संतुष्ट होंगे या Scindia जी जो चाह रहे हैं वो जब तक नहीं मिलेगा तब तक कहीं ना कहीं इस तरह के बयान, इस तरह की चर्चाएं गर्म रहेगी और इसकी अंतिम परिणति आप क्या देख रहे हैं?
देखिए आशुतोष जी, 11 महीने का समय हो गया है सरकार को, लगभग लगभग एक साल हो जाएगा 11 दिसंबर को। तो सरकार की हर स्तर पर समीक्षा हो रही है, संगठन के स्तर पर समीक्षा हो रही है और ये कमी महसूस की जा रही है कि अब किसी को प्रदेश अध्यक्ष की कमान सौंपी जाए, क्योंकि मुख्यमंत्री के पास डबल जिम्मेदारियां हैं, उनको सरकार भी चलाना है और संगठन का काम भी उनको करना है, संगठन में उतना टाइम नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए यहाँ पर एक जरूरत महसूस की जा रही है और इसको लेकर हाई कमान के पास पूरा मामला है। लेकिन अब समय आ गया है जब हाई कमान को समय रहते, मैं एक बात कहना चाहूंगा, समय रहते जिस किसी को भी उनको प्रदेश अध्यक्ष जो योग्य हो उसको बना लेना चाहिए। नहीं तो अभी ये जो Scindia जी है, फिर अजय सिंह राहुल, अरुण यादव, तमाम लोग जो है जो सपना सजाए बैठे हुए हैं, कहीं ना कहीं को एडजस्ट किया जाएगा, वो सभी लोग जो है प्रखर होने वाले हैं। आप देखिए कि वरिष्ठ विधायक जिस तरह लक्ष्मण सिंह जी की बयान आते हैं समय समय पर, तो अब ये कहीं ना कहीं अब लगने लगा है कि प्रदेश अध्यक्ष का जो पद है उसको जल्दी से किसी नए व्यक्ति को फुलफिल कर देना चाहिए, नहीं तो आने वाला समय निश्चित रूप से congress के लिए संकट भरा हो सकता है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप चारों गेस्ट का इस चर्चा में पार्टिसिपेट करने का। निश्चित तौर पर कहीं ना कहीं congress पार्टी को कई डिसीजन बहुत जल्दी लेने होंगे। जिस तरह से हमने एक लंबा एक हमने देखा था गैप आ गया था कि राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद को लेकर जब राहुल गांधी जी ने अपनी कुर्सी छोड़ दी थी, कहा कि मैं बनना नहीं चाहता हूं, उनको मनाने, उनको समझाने का दौर चला, लेकिन उसके बावजूद भी बहुत लंबे समय तक ये गतिरोध बना रहा। उसके बाद मध्य प्रदेश को लेकर भी अब तक स्थिति स्पष्ट नहीं हो पा रही है कि प्रदेश अध्यक्ष को क्या वाकई में कमलनाथ जी कैरी ऑन करेंगे, उनकी जगह कोई दूसरा आएगा? और कहीं ना कहीं ये डिले का वजह है। देखिए इस डिले की वजह से क्या कुछ होता है आपने महाराष्ट्र में देखा, congress पार्टी और एनसीपी क्लियर कट नहीं कर पाए कि क्या होना है क्या नहीं होना, और bjp ने बाजी ले गई। उन्होंने अपने देवेंद्र फडणवीस को वहां पर कहीं ना कहीं शपथ दिला दी है। फिलहाल अभी क्या होगा वहां पर क्लियर नहीं है, लेकिन निश्चित तौर पर डिले होना राजनीति में भी काफी घातक साबित हो सकता है। और अगर scindia की धमकी जो है और जो नाराजगी है, कथित नाराजगी जो है, वो अगर आगे बढ़ती है तो सरकार की सेहत पर क्या कुछ असर होगा, इन तमाम पहलुओं पर हमारी नजर लगातार बनी रहेगी और कई और मेहमानों के साथ आपका दोस्त आशुतोष लगातार आपसे जुड़ता रहेगा। आप हमें सब्सक्राइब कीजिए और यूट्यूब और फेसबुक के जरिए भी आप हमें लाइव देख सकते हैं। मुझे दीजिए इजाजत, देखते रहिए india first news. नमस्कार।